जहिन फ्रेंज आप सभी की लोगों के लिए एक सांदार खुश खबरी है नेशनल डिफेंस अकेडमी याने एंडिये में न्यू विकेंसी आ गई है आप फॉर्म फिलप कर सकते हैं उन सभी के बारे में आपको पूरा डेटेल्स के साथ इस वीडियो में जानकारी मिल कि आप कैसे फॉर्म फिलप कर सकेंगे फॉर्म फिलप का डेट जो है वो क्यार रहेगा और दोस्तों इसके एजुकेशन कॉलिफिकेशन के बारे में यह दि आप लोग नहीं जानते हैं तो वही इस वीडियो के माधियम से आप लोगों को पता चल जाएगा तो वीडियो मे लाष्ट तक बने रहिएगा चलिए हम लोग चलते हैं डारेक्ट अया डिफेंस खलास की मेन वेब साइट पर और जानते हैं पूरा प्रोसेस क्योंकि वहीं अपडेट करता हूं मैं जो भी न्यूविकेंजी आता है उसको तो चलिए हम लोग चलते हैं और जानते हैं पूर स्टार्ठट हो चुका है या आप कर सकते हैं ऐनी अदर कम्प्योटर सेंटर में या फिर अपने से यही फॅनnya कर सकते हैं लाश्ट चम्रास जो यूझ वह चैड Christmas पूर रहेगा शाल सब्सक्राइब में भर तर्फ आब या झेवे नां, तो आपका exam data यहीं पर मैं clear कर देता हूँ आप तयारी में लग जाएए दोस्तो 3 September 2023 से आपका exam start है जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही कम समय है यदि आप selection लेना चाहते हैं तो इसके लिए अभी से तयारी में जूट जाएए आपका application fees के बारे में जानते हैं जेनरल ओविसी वाले जो students हैं उनको सवर्व पर फीस पे करना पड़ेगा और SCHT जो students हैं उनको कोई भी फीस पे नहीं करना पड़ेगा इसमें चलिए भारत में आप कहीं से भी हो farm fill आप कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हम सबसे important बात को जानेंगे age limit के बारे में यदि आप का age दो जन्वरी 2005 से 2008 के बीच में हैं तभी आप farm apply कर सकते हैं अन्यथा उससे न कम न उससे ज्यादा आप apply नहीं कर सकते हैं यह बात आप लोगों के लिए most important है इस वीडियो में चलिए जानता है नमबर आफ पोस्ट और विकेंसी डिटेल को category wise तो दोस्तों इसमें आप ल और एयर फोर्स में एक सब 20 पोस्ट देखने को मिल जाएगा नेवल अकेडमी यानि एने के द्वारा यदि आप लोग एंट्री लेना चाहते हैं तो इसमें 25 पोस्ट दिया गया है चलिए हम लोग सबसी important बात को जानते हैं इसमें आपके education qualification के बारे में आप simple 12th पास हैं त साथ में आपने physics and mathematics subject रखा हुआ है आपने उसमें study किया हुआ है तो आप इसमें apply कर सकते हैं और physical standard के बारे में जानते हैं दोस्तों तो आप हां इसमें आप physically fit रहना चाहिए और प्लस इसमें आप unmarried candidate ही apply कर सकते हैं इसमें याद रखिएगा यह सबसे important बात है आप लोग दे दिया है अब वहां जाकर खुद से apply कर सकते हैं any other computer center में जाकर apply कर सकते हैं कुछ भी पूछना है तो आप हमें comment कर सकते हैं दोस्तों आपका जो selection process होगा वो ट्रीटर exam के through होगा और आप objective wise question होगा दोस्तों एक question के 4 options होते हैं उसको objective wise बोला जाता है अब उसी के through आपका exam clear कर पाओगे तो तैयरी में लग जाइए कुछ भी पूछना है ताप हमें comment कर सकते हैं यहां से form fill आप कर लेंगे दोस्तों और OTA registration कर सकते हैं या फिर official notification को भी पढ़ सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही channel को यदि आप पहली बार आए है channel में ऐसी government job news लेना चाह चैनल को सब्सक्राइब करके अपने सभी साथियो तक वीडियो को सेयर करें क्यूंकि दोस्तों new information है वो भी आपके साथी भी अपलाई कर सकता है इसमें और उसको भी अच्छा opportunity मिल सकता है तो चलिए हम लोग ऐसी एक और important information वीडियो के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं टबता के लिए जाहिन वंदे मात्रम